हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप 50 क्वेश्चन में आपका welcome है दोस्तों। तो ये वीडियो का 101वां पार्ट है दोस्तों। इससे पहले भी 100 पार्ट बनाए जा चुके हैं दोस्तों, वो भी आप चैनल पे जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ मिलने वाला दोस्तों डेली आपको 50 क्वेश्चन मिलने वाले दोस्तों, जो कि राजस्थान के आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाले हैं। तो सभी क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, पूरा वीडियो देखना है दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना इस वीडियो को। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। क्वेश्चन है, अजमेर की तारागढ़ पहाड़ी की ऊंचाई कितनी है? तो 873 मीटर है जो तारागढ़ पहाड़ी है उसकी ऊंचाई। नेक्स्ट है, पर्यावरण नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो राजस्थान राज्य है जिसने सबसे पहले पर्यावरण नीति बनाई है। नेक्स्ट है, बंद बरेठा अभ्यारण्य को किस उपनाम से जाना जाता है? तो इसे परिंदों के घर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, भारत का पहला जंतुआलय कब और कहाँ स्थापित किया गया? तो मद्रास में स्थापित किया गया था 1855 ईस्वी में पहला जंतुआलय। नेक्स्ट है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड किसे कहते हैं? तो गोडावन को कहते हैं ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। नेक्स्ट है, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? तो 1973 ईस्वी में हुई थी प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत। नेक्स्ट है, कोटा जंतुआलय कब स्थापित किया गया? तो उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में किया गया था कोटा जंतुआलय स्थापित। नेक्स्ट है, बास्केटबॉल को राजस्थान के राज्य खेल का दर्जा कब मिला? तो 1948 ईस्वी में मिला था राज्य खेल का दर्जा बास्केटबॉल को। नेक्स्ट है, रणथंभौर को बाघों का जच्चा घर किस अभ्यारण्य को कहा जाता है? तो रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य को कहा जाता है। नेक्स्ट है, रणथंभौर राष्ट्रीय पार्क को राजस्थान में प्रथम राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा कब मिला? तो 1 नवंबर 1980 को मिला था राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा रणथंभौर पार्क को। नेक्स्ट है, बाघ शिखर सम्मेलन आयोजित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो राजस्थान राज्य है जिसने सबसे पहले बाघ शिखर सम्मेलन आयोजित किया था अक्टूबर नवंबर 2010 में। नेक्स्ट है, विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? तो रिकेट्स रोग हो जाता है विटामिन डी की कमी से। नेक्स्ट है, एस डब्ल्यू जेड की फुल फॉर्म है। तो एस का मतलब होता है सोलर, ई का मतलब होता है एनर्जी, ई का मतलब होता है एंटरप्राइजेज, जेड का मतलब होता है जोन। तो एस डब्ल्यू जेड की फुल फॉर्म हो गई solar energy enterprises zone.
नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो सरदार गुरुमुख निहाल सिंह थे पहले राज्यपाल। नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? तो नरोत्तम लाल जोशी थे प्रथम विधानसभा अध्यक्ष। नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो हीरालाल शास्त्री थे पहले मुख्यमंत्री। नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन थे? तो टीकाराम पालीवाल थे निर्वाचित मुख्यमंत्री। नेक्स्ट है, राजस्थान की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? तो प्रतिभा पाटिल थी पहली महिला राज्यपाल। नेक्स्ट है, राजस्थान की प्रथम महिला विधानसभा अध्यक्ष कौन थी? तो सुमित्रा सिंह थी प्रथम महिला विधानसभा अध्यक्ष। नेक्स्ट है, विधानसभा में प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? तो माथुर दास माथुर थे प्रथम मुख्य सचेतक। नेक्स्ट है, राजस्थान की प्रथम महिला विधानसभा उपाध्यक्ष कौन थी? तो तारा भंडारी थी प्रथम महिला विधानसभा उपाध्यक्ष। नेक्स्ट है, राजस्थान की प्रथम महिला जिला प्रमुख कौन थी? तो श्रीमती नागेंद्र बाला थी प्रथम जिला प्रमुख। नेक्स्ट है, विधानसभा के प्रतिपक्ष के प्रथम नेता कौन थे? तो कुंवर जसवंत सिंह थे प्रतिपक्ष के प्रथम नेता। नेक्स्ट है, सर्वाधिक शहरी लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो टोंक जिला है जहां पर सबसे ज्यादा लिंगानुपात है नौ सौ पिचासी। नेक्स्ट है, अनुसूचित जाति की सर्वाधिक जनसंख्या किस जिले में है? तो जयपुर जिले में है। नेक्स्ट है, जनगणना 2011 में राजस्थान का लिंगानुपात में देश में कौन सा स्थान है? तो इक्कीसवां स्थान है। नेक्स्ट है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में औसत जनसंख्या घनत्व था, तो इसका करेक्ट आंसर है एक सौ पैंसठ था 2001 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व। क्वेश्चन है, राजस्थान में वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता दर कितनी है? तो 67.06% है साक्षरता दर। क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक के अनुसार राज्य में सर्वाधिक पिछड़ा जिला है? तो डूंगरपुर जिला है सबसे पिछड़ा जिला और इसको अंक मिला है पॉइंट चार पाँच छः अंक इसको मिला है। नेक्स्ट है, राजस्थान में जनजातीय आबादी का सर्वाधिक केंद्र युक्त संभाग है तो उदयपुर संभाग है, जहां पर सबसे ज़्यादा जनजातीय आबादी है। नेक्स्ट है, जनसंख्या पर्यटन विकास निगम लिमिटेड की स्थापना कब हुई थी? तो 1978 ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस जिले में सर्व अनुसूचित जाति की जनसंख्या है? तो श्री गंगानगर जिले में है सर्वाधिक अनुसूचित जाति की जनसंख्या। नेक्स्ट है, किसके नाम पर साक्षरता के क्षेत्र में राज्य स्तरीय पुरस्कार प्रदान किया जाता है? तो कालीबाई के नाम पर दिया जाता है राज्य स्तरीय पुरस्कार। नेक्स्ट है, आउवा में विद्रोह कब हुआ था? तो अगस्त अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था आउवा में विद्रोह। नेक्स्ट है, हीरालाल शास्त्री को कब जयपुर दिवस मनाने की घोषणा की? तो 12 मार्च उन्नीस सौ उनचालीस को जयपुर दिवस मनाने की घोषणा की थी हीरालाल शास्त्री ने। नेक्स्ट है, हिंदी साहित्य समिति किस स्थान से संबंधित है? तो ये भरतपुर स्थान से संबंधित है। नेक्स्ट है, राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कब की गई? तो 1919 ईस्वी में की गई थी राजस्थान सेवा संघ की स्थापना। नेक्स्ट है, किस कानून को बीकानेर का काला कानून कहा जाता है? तो सार्वजनिक सुरक्षा कानून को बीकानेर का काला कानून कहा जाता है। नेक्स्ट है, मारवाड़ी यूथ लीग की स्थापना कब हुई थी? तो 10 मई 1931 को हुई थी मारवाड़ी यूथ लीग की स्थापना। नेक्स्ट है, सर्वहितकारिणी वाचनालय की स्थापना कब की गई? तो 1915 ईस्वी में की गई थी सब सर्वहितकारिणी वाचनालय की स्थापना। नेक्स्ट है, आचार सुधारिणी सभा की स्थापना कब, कहां और किसने की? तो धौलपुर में की गई थी, 1910 ईस्वी में की गई थी। यमुना प्रसाद वर्मा के द्वारा इस संगठन की स्थापना की गई थी जिसका नाम है आचार सुधारिणी सभा। नेक्स्ट है, जैन वर्धमान विद्यालय की स्थापना कब व किसने की? तो 1907 में की गई थी अर्जुन लाल सेठी के द्वारा जैन वर्धमान विद्यालय की स्थापना। नेक्स्ट है, वीर भारत सभा की स्थापना कब और किसने की? तो 1910 ईस्वी में गोपाल सिंह खरवा व केसरी सिंह बारहठ के द्वारा की गई थी वीर भारत सभा की स्थापना। नेक्स्ट है, राजस्थान सरकार ने प्रदेश की पहली कृषि नीति की मंजूरी कब दी? तो 26 जून 2013 को दी थी पहली कृषि नीति की मंजूरी। नेक्स्ट है, जयपुर का टर्मिनल मार्केट कहाँ स्थित है? तो मुहाना के अंदर स्थित है टर्मिनल मार्केट। नेक्स्ट है, राजस्थान सरकार द्वारा राज्य की प्रथम पुष्प मंडी कहाँ पर है? तो पुष्कर अजमेर में है पुष्प मंडी। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य कृषि विपणन बोर्ड की स्थापना कब की गई? तो इसकी स्थापना 6 जून उन्नीस सौ चौहत्तर को की गई थी, राजस्थान राज्य कृषि विपणन बोर्ड की स्थापना। नेक्स्ट है, किसान सेवा केंद्र की स्थापना कब और कहाँ की गई? तो जोधपुर में की गई थी उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में किसान सेवा केंद्र की स्थापना। नेक्स्ट है, सहकारी कृषक ज्योति योजना कब प्रारंभ की गई? तो उन्नीस सौ अट्ठानवे उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में शुरू की गई थी सहकारी कृषक ज्योति योजना। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना कब की गई? तो 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को स्थापित किए गए थे राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ लिमिटेड की स्थापना कब की गई थी? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को स्थापित किया गया था राजस्थान राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ लिमिटेड। नेक्स्ट है, ब्राउन क्रांति किसके उत्पादन से संबंधित है? तो ये बेकरीज, चॉकलेट और चार्ज से संबंधित है ब्राउन क्रांति। नेक्स्ट है, मूंगफली का वानस्पतिक नाम क्या है? तो एर्चिस हाइपोगिया है मूंगफली का वानस्पतिक नाम। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के समय राजपूताना रियासत में पॉलिटिकल एजेंट कौन-कौन थे? तो इन सभी छः के छः रियासतों की बात करेंगे। तो जोधपुर का जो पॉलिटिकल एजेंट था उसका नाम है मेक मोसन, कोटा का पॉलिटिकल एजेंट था मेजर बर्टन, नेक्स्ट है भरतपुर का पॉलिटिकल एजेंट था मॉरिसन, जयपुर का पॉलिटिकल एजेंट था ईडन, उदयपुर का पॉलिटिकल एजेंट था शा-, शावर्स और सिरोही का पॉलिटिकल एजेंट था जे डी हॉल। तो इस प्रकार से छह रियासतें थी राजपूत रियासतें और उनके छह पॉलिटिकल एजेंट थे।